Hello everyone, welcome in my kitchen. तो चलिए आज हम बना रहे हैं बहुत ही अच्छा लसोड़े का अचार। इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए ये देखिए मैंने मार्केट में ताज़े ताज़े लसोड़े आ रहे हैं। ये मैंने एक किलो भर ले लिए हैं। ये देखिए इस तरीके से मार्केट में आते हैं ये, और इनको मैं इसी तरीके से आज पहले पानी में बॉईल करूँगी। ये मैंने पानी में एक बर्तन में पानी भर कर रख दिया है। इसे मैं ढक कर बॉईल कर लूँगी। ये देखिए पानी अच्छे से गर्म हो गया है, उबाल नहीं आया है लेकिन ये गर्म हो गया है। तो इसमें मैं ऐसे ही एज it is लसोड़े इसमें डाल दूँगी। इन्हें आप गोंदा भी बोलते हैं और कुछ जगह पर लेसवा, lasoda इन्हें इस तरीके से बोला जाता है। तो इसे मैं पानी में ऐसे डाल दूँगी और इसे मैं ढककर उबालूँगी। तो देखिए पानी में मैंने सारे लसोड़े डाल दिए हैं। कुछ देर बाद देखिए हमारे लसोड़े उबलने लगे हैं और हमारा पानी भी अच्छे से उबल गया है। तो इस तरीके से मैं इसे चेक कर लूँगी और मुझे तब तक उबालना है जब तक कि ये नरम ना हो जाए। और देखिए मैं इसे फिर से उबालने के लिए रख रही हूँ और इसे मैंने उबाल लिया है। थोड़ी देर बाद ये सारे मैंने निकाल लिए हैं। अब मुझे इन्हें ठंडा कर लेना है एक कपड़े पर फैलाकर और इस तरीके से इसकी जो कैप है वो उतार के और इस तरीके से इसे दबा लेना है। आप एक एक लसोड़े को इस तरीके से इसकी कैप हटाइए और इसे दबाइए। देखिए मेरा बेटा भी मेरी हेल्प कर रहा है ये सारी प्रोसेस करने में, तो उसे थोड़ा गर्म लग रहा है इसलिए वो इसे टच नहीं कर रहा है। तो चलिए इस तरीके से मैं आपको निकाल कर बताती हूँ। और इन्हें मैं थोड़ा दो घंटे की धूप में मैंने इसे अच्छे से फैला दिया है इन लसोड़े को, और धूप में फैलाने के बाद ये अच्छे से सूख गए हैं। हमें अचार ज़्यादा दिन तक स्टोर करके रखना होता है तो धूप में ज़रूर फैलाना होता है। ये मैंने दो कच्चे आम लिए हैं, कैरी जिसे कहते हैं, उन्हें मैंने कद्दूकस कर लिया है अच्छे से। इसे मैं आज इसके अचार में यूज़ करूँगी। ये मैंने अच्छे से तेल डाल लिया है। अब मैं इसमें तेल को अच्छे से गर्म करके हींग, जीरे और और ये देखिए अजवाइन, हींग और जीरे का मैंने इसमें तड़का लगाया है। अब चलती हूँ मैं मसाले की ओर। ये देखिए मैंने भरकर पाँच छः चम्मच लाल मिर्च पाउडर ले लिया है। आप टेस्ट के अकॉर्डिंग इसे कम और ज़्यादा भी कर सकते हैं। अगर आपका लाल मिर्च थोड़ा कम तीखा है तो आप इसकी क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। जब हम अचार बनाते हैं तो हमें टेस्ट करने में वो थोड़ा सा लगता है कि बहुत सारे मसाले बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन मसाले उसमें तेज़ ही डालिएगा क्योंकि वो थोड़े दिनों बाद उसे एब्जॉर्ब कर लेते हैं मसालों को। तो मैंने इसमें हल्दी की दो चम्मच और नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दिया है। मेरे लसोड़े थे वो एक किलो थे आज, तो उस हिसाब से मैं अपना मसाला तैयार कर रही हूँ। ये मैंने थोड़ी सी मेथी डाली है इसमें, अप्रोक्सीमेट दो चम्मच मैंने इसमें मेथी डाली है। इसके बाद मैं इसके अंदर डालूँगी सौंफ। ये मैंने तीन चार चम्मच भर के ले ली है। आप भी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसे भी कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने मसालों को।
तो ये मैंने कलौंजी डाल दी है, जिसे प्याज के बीज भी बोले जाते हैं और इसे बिहार में मगरेला भी बोला जाता है। जब जो भी आपको समझ आए वही इसमें उसी तरीके से आप इसमें डाल दीजिए। और ये मैंने सरसों ली है, पीली सरसों, इसे मैं कुछ तो साबुत डालूँगी और कुछ को मैंने हल्का सा दरदरा कूट लिया है। आप चाहें तो मिक्सर में भी पीस सकते हैं। और अगर आप इन सबको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अगर आप चाहें तो सारे मसाले मिक्सर में पीस के हल्का दरदरा करके भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं खड़े मसाले का यूज़ कर रही हूँ, इसलिए मैंने सारे मसाले खड़े ही डाले हैं। तो चलिए इन्हें मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। अब मैं इसके अंदर थोड़ा सा तेल डालूँगी जो मैंने गरम किया हुआ था। उसे डालने से क्या होगा, जो हमारे मसाले हैं वो भुन जाएंगे, अच्छे से पक जाएंगे और इसके अंदर जो कच्चापन है मसालों में वो भी नहीं रहेगा। तो इन्हें अच्छे से मैं मिक्स कर लूँगी इस तरीके से। देखिए सारे मसाले मिक्स हो गए हैं और बाकी बचा हुआ तेल भी मैं इसमें डाल लूँगी। जो हमारा तेल बचा हुआ है ये भी मैं इसके अंदर डाल लूँगी और थोड़ी देर के लिए मैं इसे इस तरीके से डाल के और मिला लूँगी। और मुझे इस आ, मिलाने के बाद इस मसाले को रख देना है ठंडे होने तक, क्योंकि अगर अभी मैं इसके अंदर लसोड़े और हमारी जो इमली सॉरी जो कैरी है उसे डाल दूँगी तो हमारे जो मसाले हैं वो पानी छोड़ देंगे और उसके बाद हमारे अचार में थोड़ा सा मॉइस्चर हो जाएगा, थोड़ा पानी हो जाएगा, जिससे हमारा अचार बिल्कुल भी अच्छा नहीं बनेगा और ज़्यादा स्टोर हम लोग इसे नहीं कर पाएंगे। तो देखिए दो घंटे तीन घंटे बाद ये हमारा मसाला बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो चुका है। अब मैं इसके अंदर हमारे लसोड़े और कैरी का जो पील पील की भी कैरी थी वो भी मैं इसमें डाल लूँगी। तो ये देखिए पहले मैंने लसोड़े इसमें डाल दिए हैं और मैं इन्हें अच्छे से मिक्स कर लूँगी अचार के अंदर और इसमें सारे मसाले अच्छे से कोट हो जाएंगे। और देखिए मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। थोड़े से तेल के अंदर ये सारे मसाले अच्छे से कोट हो जाएंगे इसके ऊपर, लसोड़ों के ऊपर। और इसको जिस तरीके से मैंने इसको दबाया था उससे इसके अंदर मसाले भी अंदर चले जाएंगे सारे। और ये देखिए हमारा कैरी जो मैंने ग्रेट करके रखी हुई थी, आप चाहे तो टुकड़े के टुकड़ों के फॉर्म में भी इसे डाल सकते हैं, लेकिन ग्रेट करके मैंने इसे डाला है तो इसे भी मैं इस तरीके से मिक्स कर लूँगी। और ये देखिए हमारा अचार अच्छे से मिक्स हो जाएगा। इसे मैं अच्छे से मिक्स करने के बाद थोड़ी देर रख दूँगी एक दिन के लिए बाहर, और नॉर्मली मतलब धूप में नहीं, मुझे नॉर्मली बाहर रखना है। और फिर उसके बाद मैं इसे डब्बे में, कांच के बर्तन में या फिर किसी भी सिरेमिक की बर्तन में भर लूँगी और उसके बाद मैं इसे दो चार दिन बाद रेडी करके और खाने के लिए ये तैयार हो जाएगा। और आप इसे साल भर के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। इसी प्रोसेस से आप अचार बनाइए। बहुत ही टेस्टी राजस्थानी अचार बनकर ये तैयार हुआ है। और आप मुझे बताइए ये वीडियो आपको कैसी लगी, कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आपके सपोर्ट के बिना मेरी आ, मेरे चैनल को मैं ग्रो नहीं कर पाऊँगी, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिए और मेरी वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। तो इस तरीके से देखिए मैंने ये अचार बिल्कुल बनकर तैयार करवा कर लिया है और इसके बाद मैं इसे बर्तन में भर दूंगी। और अगर आप इसे स्टोर करना चाहते हैं तो प्लीज़ आप इसको थोड़े दो तीन दिन बाद इसके अंदर आप अच्छे से तेल गरम करिएगा, उसे ठंडा करिएगा और फिर आप उसके अंदर डाल दीजिएगा। और इस स्टेज पे मैं थोड़ा सा इसे टेस्ट कर लूँगी। अगर आपको थोड़े भी मसाले कम ज़्यादा लग रहे हैं तो आप इसे ऐड कर दीजिए। Thank you so much, have a nice day.